हमारी चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है, सभी को मेरा नमस्कार अनन्च चतुरदसी की आप सभी को बहुत बहुत सुपकामना है आज हम सुनाएंगे अनन्च चतुरदसी वरत कथा एक बार माहराज युदिस्टर ने राजस्यू यग किया उस समय यग मंडप का निर्माड सुन्दर तो था ही अदबुद भी था वह यग मंडप इतना मनुरम था कि जल वा थल की बिन्नता प्रतीत ही नहीं होती थी जल में इस्थल तथा इस्थल में जल की भात प्रतीत होती थी बहुत साफदानी करने पर भी बहुत से व्यक्ति उस अद्वत मंडप में धोका खा चुके थे एक बार कहीं से टेलते टेलते दुर्योधन भी उस यग मंडप में आ गया और एक तलाब को इस्थल समझ उसमें गिर गया द्रोपती ने यह देखकर अंदों की संतान अंधी कहकर उसका उपवहास किया इससे दुर्योधन चिड़ गया यह बात उसके हिर्दे में बार समाल लगी उसके मन में देश उत्पन हो गया और उसने पांडवों से बदला लेने की ठान ले उसके मस्तिक में उस अपमान का बदला लेने के लिए विचार उपजनने लगे उसने बदला लेने के लिए पांडवों को धूत कीड़ा में हरा कर उस अपमान का बदला लेने की सोची उसने पांडवों को जूए में पराजित किया पराजित होने पर वो प्रतग्या अनसार पांडवों को बारे वर्ष के लिए बनवास भोगना पड़ा वन में रहते हुए पांडव अनेक कस्ट सहते रहे एक दिन भगवान कृष्ण जब मिलने आई तब युदिस्टन ने उनसे अपना दुख कहा और दुख दूर करने का उपाय पूछा तब सिरी किसन ने कहा हे युदिस्टर तुम विदी पूर्वकारंत भगवान का वरत करो इससे तुमारे सारे संकट दूर हो जाएंगे और तुमें खोया हुआ राज पुने प्राप्त हो जाएगा तो इस संदर में स्री किसन ने उन्हें एक कथा सुनाई प्राचीन काल में सुमंत नामक एक नेक तपस्वी ब्रामर था उसकी पतनी का नाम दीच्छा था उसकी एक परम सुन्दरी धम परायर तथा जोति मरी कन्या थी जिसका नाम सुसीला था सुसीला जब बड़ी हुई तो उसकी माता दीच्छा की मृत्य हो गई पतनी के मरने के बाद सुमंत ने करक्रसा नामक इस्त्री से दूसरा विवा कर लिया सुसीला का विवा ब्रामर सुमंत ने कॉर्डिन रिसी के साथ कर दिया विदाई में कुछ देने की बाद पर करक्रसा ने दमाद को कुछ इटे और पत्थरें टोड़े बान दिये कॉंडिन रिसी दुखी हो अपनी पतनी को लेकर अपने आसरम की ओर चल दिये परंत रास्ते में ही रात हो गई वे नदी ड़ट पर संध्या करने लगे सुसीला ने देखा वहाँ पर बहुत सी इस्त्रियां सुंदर वस्त दाड़ कर किसी देपता की पूजा कर रही थी सुसीला के पूछने पर उन्होंने विदे पूर्वक अनंत वरत की मेहत्ता बताई सुसीला ने वही उस वरत का अनुस्ठान किया और 14 गाटो वाला डोरा हाथ में बांध कर रिसी कॉडिन के पास आ गई कॉडिन ने सुसीला से डोरे के बारे में पूछा तो उसने सारी बात बता दी उन्होंने डोरे को तोड़ कर अगनी में डाल दिया इससे भगवान अनंत जी का अपमान हुआ परणावत से रिसी कॉडिन दुखी रहने लगे उनकी सारी समपत्ती नस्ट हो गई इस दरिद्धिता का उन्होंने अपनी पत्नी से कारण पूछा तो सुसीला ने अनंत भगवान का डोरा जलाने की बात कही पश्चा ताप करते हुए रिसी कॉडिन ने अनंत डोरे की प्राप्ती के लिए वन में चले गए वन में कई दिनों तक बटकते बटकते निरास होकर एक दिन भूमी पर गिर पड़े तब अनंत भगवान प्रकट होकर बोले है कॉडिन तुमने मेरा त्रसकार किया था उसी से तुमें इतना कस्ट भोगना पड़ा तुम दुखी हुए अब तुमने पश्चा ताप किया है मैं तुमसे प्रिशन हूँ अब तुम घर जाकर विदी पूर्वक अनंत भरत करो चोदे वर्ट्स प्रयात वर्ट्स करने से तुमारा दुख दूर हो जाएगा तुम धन्य धान से संपन हो जाओगे कोडिन ने पैसा ही किया और उन्हें सारे कलिसों से मुक्ति मिल गई से क्रिशन की आग्या से युदिस्टर ने भी अनंत भगवान का वरत किया जिसके प्रवाब से पांडव महावारत के युद्व में विजाई हुए तथा चरैकाल तक राज करते रहे इस तरीके से अनंत 14 की वरत कथा समाप्त होती है देखे जब भी हम कोई वरत कथा या कथा सुनते हैं तो बिना गड़ेश जी की वो वरत कथा अमारी समपूर नहीं होती है तो आईए एक छोटी सी गड़ेश जी की कथा सुरू करती है एक बुड़िया माई थी मिट्टी के गड़ेश जी की पूजा करती थी रोज बनाए रोज गल जाएं एक सीट का मकान बन रहा था वो बोली पत्थर का गड़ेश बना दो मिस्री बोले जतनी में हम तेरा पत्थर का गड़ेश दढ़ेंगे उतने में अपनी दीवा न चिनेंगे बुड़िया बोली राम करे तुमारी दीवा तेड़ी हो जाए जब उनकी दीवा तेड़ी हो गई वे चिने और ढ़ा देवें इस तरह करते करते साम हो गई सेट ने बुड़िया बुलवाई सेट ने कहा हम तेरे सोने का गड़ेश घर देंगे हमारी दीवार सीधी कर दो सेट ने बुड़िया को सोने का गड़ेश दिया सेट की दीवार सीधी हो गई जैसे सेट की दीवार सीधी की वैसी सबकी करना इस तरीके से हमारी अनन्त 14 की वरत कथा और गड़ेश जी की कहानी समापत होती है आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में जरूर बता है वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें इस तरीके की वीडियो आपको हमारी चैनल पर मिलती रहेंगी सभी को मेरा नमस्कार अनन्त 14 की आप सभी को बहुत बहुत सुबकामना है